Hello guys, so again welcome you all to the next lecture of Python operator even I say, क्योंकि लास्ट लेक्चर हम लोगों ने operator स्टार्ट किया था और हम लोगों ने बात की थी operator क्या होता है, ऑपरेंड क्या होता है, टाइप्स ऑफ operator क्या होते हैं, कैटेगरी ऑफ operator क्या होता है, और ऑलमोस्ट हमने चार operator अभी तक देख लिए थे। अर्थमेटिकल operator हमने देखा था, रिलेशनल operator हमने देखा था, लॉजिकल operator हमने देखा था, ठीक है, और एक operator हमने देखा था कंडीशनल operator, है ना, जो कि हमने पढ़ा था if else को लेके कोड। तो ये चार operator जो हमने देखे थे। अब इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट operator ऑफ Python पे, and that is what bitwise operator. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट operator है bitwise operator, ठीक है। What is bitwise operator, bitwise operator क्या होते हैं, किस तरीके से bitwise operator एग्जीक्यूशन परफॉर्म करते हैं, बहुत ध्यान से समझना है इसको, ठीक। लेकिन उसके पहले, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ है, है ना, तो इसके पहले आपको भी एक इंपॉर्टेंट काम करना है। वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन बटन पे क्लिक करिए। बहुत सारे काम करना है, जल्दी जल्दी फटाफट करिए, फिर हम bitwise operator को स्टार्ट करते हैं, ठीक। और एक चीज़ मैंने आपको लास्ट टाइम भी बोली थी कि इस पूरे Python कोर्स का जो स्टडी मटेरियल है वो DataFlair की वेबसाइट पर अवेलेबल है, तो और उसके लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर है, तो आप बाकायदा वेबसाइट पर जाके स्टडी मटेरियल को व्यू कर सकते हैं, स्टडी मटेरियल को यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो अब अपन आते हैं bitwise operator क्या होता है। अब इन operator की आपको एक खास बात बताता हूं, देखो आप क्या है, इसके पहले भी जितने operator अभी हमने पढ़े और इसके बाद के भी जितने operator अभी हम पढ़ेंगे, वो सारे operator हम कहीं ना कहीं programming में यूज करेंगे, नो डाउट, है ना। हम अर्थमेटिकल operator को कई बार यूज करेंगे, डिवीजन फ्लो डिवीजन operator हमने देखा उसको भी हम यूज करेंगे, ठीक है। लेकिन ये एक ऐसा operator है जो नॉर्मल programming में बहुत रेयरली यूज में आता है। वेरी रेयरली हम नॉर्मल programming में bitwise operator को यूज करेंगे, and that's for the reason most of the people can not teach this. लेकिन इंटरव्यू में सबसे ज्यादा फोकस इसी operator पे किया जाता है, मतलब सबसे ज्यादा यूजफुल operator है bitwise operator, राइट। इनका एक्चुअली यूज कब होता है, कुछ system लेवल एप्लीकेशंस पे, जहां आपको binary बिट को लेके अगर कोई एग्जीक्यूशन परफॉर्म करना है, वहां पर बेसिकली इन bitwise operator को सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। तो चलिए हम इसको समझते हैं, बिल्कुल बिगिनिंग से, स्टार्टिंग से समझते हैं, क्योंकि डे वन से हमारा कमिटमेंट है कि वी डोंट नो आपका बैकग्राउंड क्या है, आपने प्रीवियस कोई लैंग्वेज पढ़ी है नहीं पढ़ी है, हमारे लिए आप एक बिगिनर हैं, तो इसलिए हर लेक्चर हम बिल्कुल बिगिनिंग से स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस bitwise operator का यूज क्या है पहले आप ये समझना, और कौन-कौन से bitwise operator Python में होते हैं और उनका काम क्या होता है। तो आप समझिए, ये जो साइन है AND, इसको बोलते हैं bitwise AND operator, ठीक। एक चीज आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर रही होगी कि सर आपने लॉजिकल operator में भी AND को बोला था, वो लॉजिकल AND है। Yes, this A N D is a logical AND operator and this symbol is a bitwise AND operator. दोनों में डिफरेंस है, ठीक है, और दोनों की वर्किंग में भी डिफरेंस है।
मतलब there is a difference, right, कि बॉस ये एंड और वो एंड दोनों अलग अलग है। ये bitwise AND operator है, इसको मैं और अच्छे से लिख देता हूं नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप। जब ऊपर हालांकि लिखा है this is called bitwise AND operator, this is bitwise AND operator, ठीक है। नेक्स्ट होता है ये पाइप का साइन, इसको कीबोर्ड में बोलते हैं, ये पाइप का साइन है, this is called bitwise, bitwise OR operator, इसको हम बोलते हैं bitwise OR operator, ठीक। दिस वन इज कॉल्ड, ये जो कैप का, इसको ये सब कीबोर्ड में इनको बोलते हैं कैप का sign, this is called bitwise XOR operator, ये कहलाता है bitwise XOR operator, ठीक है। Then we have this sign, this is called bitwise, bitwise not operator, ये कहलाता है bitwise NOT operator, ठीक। This is called bitwise left shift, bitwise left shift operator, ठीक। And this one is called bitwise right shift operator, ये कहलाता है bitwise right shift operator, this is called bitwise right shift operator. Bitwise AND, bitwise OR, bitwise XOR, bitwise left shift, bitwise right shift, bitwise not. इसमें से जो NOT है ये यूनरी operator है, मतलब it required a single operand to perform an operation. पढ़ते हैं अभी अपन इसको। लेकिन अब मेजर क्वेश्चन ये है कि सर इन बिटवाइज का यूज क्या है and why it is called bitwise operator, इनको bitwise operator क्यों बोलते हैं? तो आप समझना, जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले क्या बोला कि this operator is maximum used when you are doing something programming which is related with the bit, ठीक है। तो यदि आप थोड़ा सा कंप्यूटर फंडामेंटल के बारे में जानते हो, if you know something little bit about computer fundamental, ये आपने नोट कर लिया होगा आई होप, ठीक है। तो यदि आप कंप्यूटर फंडामेंटल के बारे में थोड़ा सा जानते हैं तो आपने सुना होगा लॉजिक गेट्स होते हैं, है ना, देर आर लॉजिक गेट्स, मतलब हमारे सिस्टम में जो अर्थमेटिक ऑपरेशंस परफॉर्म होते हैं ना वो लॉजिक गेट्स करते हैं, राइट। जैसे ये होता है AND gate, this is called AND gate, पढ़ा होगा आपने, ये कहलाता है AND गेट, ओके। ये कहलाता है OR गेट, इसको बोलते हैं OR गेट, ये कहलाता है OR गेट। ये सब लॉजिक गेट्स होते हैं, दिस आर कॉल्ड गेट्स, ध्यान से समझना, राइट। ये कहलाता है XOR gate, this is called XOR gate, ठीक, ये XOR गेट कहलाता है। एक ये होता है NOT का साइन। तो ये जो लॉजिक गेट्स होते हैं ना, पूरा system circuit इन लॉजिक गेट्स पे चलता है, पूरा सिस्टम का जो सर्किट है वो इन लॉजिक गेट्स पर ऑपरेशन परफॉर्म करता है, राइट। अब इन लॉजिक गेट्स को लेके जब कोई सर्किट डिजाइन होता है, है ना, जैसे लॉजिक गेट्स मतलब इसके साथ इसको यूज किया, फिर इसके साथ इसको यूज किया, फिर इसके साथ, ऐसे करके हम कुछ लॉजिक सर्किट डिजाइन करते हैं। लेकिन अब अगर आपसे बोल दिया गया कि इस सर्किट का Python में कोड लिखना है, मतलब जो लॉजिकल सर्किट आपने डिजाइन करे हैं, you have to write code in this, in of this circuit in Python, तो बच्चे कोड कैसे लिखोगे पाइथन में, ये कैसे बनाओगे सर्किट? ये तो ठीक है, बोर्ड पे मैंने बोल दिया ये AND गेट है, ये OR गेट है, ये XOR गेट है, बोर्ड पे मैं सर्किट बना सकता हूँ, लेकिन पाइथन के कोड में आप ये सर्किट कैसे बनाओगे? तो जो काम ये सिंबल रिप्रेजेंट कर रहे हैं वही काम पाइथन में operator करता है। ठीक है, मतलब समझ में आया कि ये जो AND गेट है इसका काम पाइथन में कौन करेगा? ये operator, AND operator. ये जो OR गेट है, सॉरी ये XOR है, ये जो OR गेट है दिस वन, इस OR गेट का काम कौन करेगा? ये operator. तो ये operator है, दिस आर द operator, ये बिटवाइज। और आपको पता है इन सारे गेट्स की खास बात क्या है, ये गेट्स हैं, ये गेट्स केवल वन जीरो पे ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, one zero zero one zero one, जितने भी गेट्स का जो एग्जीक्यूशन होता है वो बिट पे परफॉर्म होता है। तो ऐसे operator जो गेट्स के लिए काम करेंगे, और गेट्स का ऑपरेशन किस पे परफॉर्म होता है? बिट पे, इसीलिए इन operator का नाम है बिटवाइज, क्योंकि ये अपना एग्जीक्यूशन बिटवाइज परफॉर्म करते हैं, बिट पे परफॉर्म करते हैं। That's why these operators are known as bitwise operator, the operator who perform an operation bitwise. ऐसे operator जो बिटवाइज एग्जीक्यूशन परफॉर्म कर रहे हैं ये कहलाते हैं bitwise operator in Python. समझ में आ रही है बात? ठीक है, तो ये AND का काम करेगा, ये OR का काम करेगा, ये XOR गेट है, है ना, इसको हम XOR गेट बोलते हैं। तो XOR गेट यहां पर कौन होगा? XOR गेट ये पाइप होगा। ये जो होता है ये NOT गेट होता है। ठीक है, ये काम कौन करेगा यहाँ पे? ये NOT का साइन करेगा। अब ये तो चारों हो गए, लेकिन क्वेश्चन आता है सर ये कौन है, ये left shift ये right shift. तो क्या होता है, कई बार bits की शिफ्टिंग करना होती है, कुछ ऐसे ऑपरेशंस होते हैं जहां पर आपको bits को इंटरनल शिफ्ट करना होता है। जैसे अगर मान लो अपन लिखते हैं a इक्वल टू फाइव, तो हम बोलते हैं फाइव ए में असाइन हुआ है, बट इंटरनली फाइव जो है वो बिट वाइज शिफ्ट हुआ है। तो जब भी इस तरीके की शिफ्टिंग करना होती है, डेटा की शिफ्टिंग जब मेमोरी में होती है, तो वहां पर ये bitwise operator होगा, left shift और right shift. बात करेंगे इसके बारे में भी अपन, बट सबसे पहले आपको ये समझ में आया कि what is the need of this bitwise operator, इनकी नीड क्या है, and why the general programming do not require this operator, क्योंकि जनरल programming कोई गेट्स पे डिपेंडेंट थोड़ी ना होती है। तो जब भी आपको ऐसे ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं पाइथन में जिनका इंटरनल एग्जीक्यूशन गेट पे डिपेंडेंट होगा, जो गेट्स को लेके एग्जीक्यूशन परफॉर्म करेंगे, वहां पर हम पाइथन में यूज करेंगे ये bitwise operator. क्लियर है? ठीक है, और अब यहां पर आप समझना, now the next important concept कि जब आप इनको यूज करोगे, जैसे अगर मान लो, अब नो डाउट आपको समझ में आया कि आप अब इनका एग्जीक्यूशन किस तरीके से होगा, इसको समझने के लिए आप थोड़ा सा ये समझिए कि अगर बिट पे काम करना है तो एटलीस्ट यू पीपल, क्योंकि ये जितने भी गेट्स हैं बिट पे एग्जीक्यूशन परफॉर्म करेंगे। कहने का मतलब ये है कि सपोज यदि मैंने एक क्वेश्चन आपको दिया a equal to thirteen and five, suppose ये क्वेश्चन है थर्टीन एंड फाइव, ठीक है, तो अब अगर आपसे पूछा जाए what is the output of this program, इसका आउटपुट क्या होगा, 13 एंड 5। तो अब आपको पता है एक्चुअली ये क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन मैंने ऐसे दिया, ये एंड है और ये 13 है और ये 5 है। तो ये तो क्लियर है ना कि AND operator, ये जो नंबर मैंने दिए हैं ये डेसिमल है, लेकिन इंटरनली ये ऑपरेशन क्या परफॉर्म करेंगे, गेट्स पे। और गेट्स पे अगर ये ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो एक्चुअली, एक्चुअली ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे बाइनरी में, जिस operator performs an operation in binary bits. तो अगर मान लो आपसे ये बोला जाए कि बॉस इस 13 का, अगर आपसे बोला जाए 13 और 5, 13 और 5 के बीच में आपको कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, AND. तो 13 और 5 के बीच में अगर आपको AND ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो how we perform this AND operation, तो आपको सबसे पहले 13 को बाइनरी में कन्वर्ट करना है, 5 को बाइनरी में कन्वर्ट करना है, ठीक है। सो 13 का binary conversion, I hope you knows the concept कि एक सीरीज होती है जिससे आप बाइनरी कन्वर्जन कर सकते हैं 1 2 4 8, और इस सीरीज को बढ़ा सकते हैं आप 16 32, ठीक है, ये सीरीज बढ़ती जाएगी। तो यदि आपको 13 का बाइनरी निकालना है तो 13, अभी अगर अपन इतनी सीरीज की बात करें, ठीक, 1 2 4 8, तो जब भी किसी डेसिमल नंबर का बाइनरी निकालना है, ये सीरीज याद रखो आप, इससे आपको 15 तक का बाइनरी मिल जाएगा। तो इसमें से किस किस को जोड़ने पर 13 आता है, 8 4 1, तो हमने क्या लिख दिया 1 1 1 और ये 0, तो 1 1 0 1, ये बाइनरी हो गया किसका, 13 का। 5 का बाइनरी क्या होगा, 5 का बाइनरी होगा 0 1 0 1, ठीक है, तो एंड में हमने लिख दिया 0 1 0 1। अब ये एक्चुअली ये ऑपरेशन है, क्योंकि ये जो ऑपरेटर है ये बिटवाइज है, दिस इज द बिटवाइज, और bitwise operator actually operation किस पे परफॉर्म करते हैं, बिट पे। तो ये ध्यान रखना, कोई भी bitwise operator अगर आपने लिखा है तो सबसे पहला काम तो ये करो कि जो डेटा है उसको बिट में कन्वर्ट करो। First convert this data into bit, और ये काम आप एक फंक्शन है उससे भी कर सकते हैं। There is a function in Python bin binary, पढ़ाऊंगा भी आगे, बिन, ठीक है, हैक्स, ये डेसिमल, ये फंक्शन है। तो कभी भी बिन को भी यूज करके आप बाइनरी कन्वर्जन कर सकते हो, मतलब देयर इज एन ऑप्शन कि अगर आपको AND ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो आप बिन को यूज करके भी देख सकते हैं कि आपका बाइनरी सही कन्वर्ट हुआ है कि नहीं, राइट। तो ये क्लियर है कि जब भी किसी नंबर का आपको बाइनरी कन्वर्जन करना है तो ये आप सुनना, ये प्रोग्राम में नहीं करना है आपको, है ना, वे कंफ्यूज मत होना, इसको तो आपको सीधे से लिखना है A 13 and 15, print A, so what will be the output, ये क्वेश्चन है एक्चुअली। तो यहां पर आपको कन्वर्जन नहीं करना है, डोंट कंफ्यूज। एक्चुअली जब आप इसको सॉल्व करोगे कॉपी पे, ये देखने के लिए कि इसका आंसर क्या होगा, तो एक्चुअली सिस्टम इसको कैसे परफॉर्म कर रहा है, बात समझ में आ रही है ना? सिस्टम में ये एग्जीक्यूशन किस तरीके से होगा ये समझने के लिए आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन इंटरव्यू में आया तो आपके पास सिस्टम थोड़ी ना होगा बेटा कि आप टाइप करके देख लो। ये क्वेश्चन है, अब आपसे चार ऑप्शन दिए होंगे ए बी सी डी, आपको एक पे टिक करना है। तो कैसे फाइंड आउट करोगे कि थर्टीन एंड फाइव एग्जीक्यूशन कैसे कर रहा है? तो इसके लिए आप पहले थर्टीन का बाइनरी निकाला, तो क्या मिला था हमें थर्टीन का बाइनरी? ये समझ में आ गया ना कैसे निकालना है binary? One one zero one, five का binary zero one zero one. अब इसके बीच में कौन सा operator है? AND. तो AND के लिए वन मतलब सॉरी, अब ये ट्रू है, मतलब one is a true, zero is a false, तो ट्रू ट्रू, अरे AND का मतलब पड़ा है ना, दोनों ट्रू तो रिजल्ट ट्रू, लेकिन उस AND में और इस AND में डिफरेंस समझ में आया ना आपको? यहां पर वन को मतलब AND बिट को ट्रू फॉल्स पे कैलकुलेशन कर रहा है, ठीक, तो one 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 zero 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 one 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 zero zero, zero one zero one is your answer. लेकिन जो आंसर आपको मिला है वो बाइनरी में मिला है, लेकिन जो आंसर ब्राउजर सॉरी जो आंसर कंसोल पे प्रिंट होगा वो तो डेसिमल में होगा। तो ये देखने के लिए कि ये कौन सा नंबर है, zero one zero one is which type of number, इसको यहां पर रख के देखो आप, जीरो वन जीरो वन, तो क्या मिला आपको? फाइव, तो इसका आंसर कितना आएगा? फाइव। अब ये कोइंसिडेंटली ऐसा हुआ है कि सेकंड नंबर ही रिजल्ट आ गया, बट ऐसा हमेशा नहीं होगा। समझ में आया आपको? तो जब भी आपको लगता है कि बस आपको दो नंबर के बीच में एक bitwise operator दिया गया है तो उसको सॉल्व कैसे करना है, सबसे पहले नंबर का बाइनरी लिखो, सेकंड नंबर का बाइनरी लिखो, और अगर ये नेगेटिव है तो क्या होगा वो तो एक अलग ही कहानी है, वो अपन अभी सेकंड स्टेप पे बात करते हैं, लेकिन पहले ये तो समझो आप। तो पहले दोनों नंबर का बाइनरी लिखना है एंड देन आफ्टर आपको इसको बिटवाइज फॉर्म में सॉल्व करना है। तो हमने थर्टीन का बाइनरी लिखा दैट इज वन वन जीरो वन, हमने फाइव का बाइनरी लिखा that is zero one zero one, and then इसको सॉल्व किया, so will get the answer five here. तो this is what bitwise operator की बिटवाइज किस तरीके से पाइथन में काम करते हैं, ठीक है, क्लियर है? ऐसे ही सपोज अगर आपको सेम क्वेश्चन दिया, अच्छा एक चीज और ध्यान रखना, मतलब there are something which is universal truth, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो यूनिवर्सल ट्रूथ है, जैसे आगरा में एग्जैक्टली ताजमहल है, ये यूनिवर्सल ट्रूथ है, ओके। तो वैसे ही अगर कंप्यूटर में भी कुछ चीजें होती हैं जो यूनिवर्सल ट्रूथ होती है, जैसे अगर आपसे दो सेम नंबर के बीच में पूछा जाए व्हाट इज AND, दो सेम नंबर के बीच में AND क्या होगा, तो इसका आंसर थर्टीन ही होगा। ध्यान रखना, दो सेम नंबर के बीच में बिटवाइज हमेशा सेम नंबर रिटर्न करता है, bitwise between two same number is the same number. तो थर्टीन एंड थर्टीन का रिजल्ट भी आपको क्या मिलेगा, थर्टीन। क्लियर है? ओके, तो ये अभी हमने देखा AND operator. अब अगर सेम आपसे बोला जाए और सेम, अभी मैं डेटा चेंज कर रहा हूं, ठीक है। अब अगर मान लो लिखा है सेवन और फाइव, सेवन और फाइव, अभी नेगेटिव के लिए अपन सेकंड स्टेप पे चलते हैं, पहले एक बार पॉजिटिव के लिए इसको सॉल्व कर लें। सेवन और फाइव, तो पहले भी काम यहाँ पे भी वही करना है। फर्स्ट सेवन का बाइनरी, तो सेवन का बाइनरी होगा जीरो ट्रिपल वन, तो ये आपने लिखा जीरो ट्रिपल वन, मतलब क्वेश्चन तो आपका ये है, ये तो सॉल्व आपको करना है कि अगर मैं ये लिखता हूँ सेवन और five and then I print the value, what will be the output. तो सेवन का binary zero triple one, फाइव का बाइनरी ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ठीक है, और इसके बीच में और, तो वन वन और का मतलब एक भी ट्रू तो result true, one one one, one zero one, one one one, this one is zero, तो zero triple one, zero triple one कौन सा नंबर होता है, four plus two plus one seven, तो इसका आंसर कितना आएगा, सेवन। क्लियर है, समझ में आ रहा है आपको? ठीक है, एक बार पहले सारे ऑपरेटर समझ लें, फिर हम सीरीज की बात करते हैं, मतलब फिर इनको सीक्वेंस में कैसे लिखेंगे वो भी समझते हैं अपन। ओके, अब अगर सपोज मैंने आपको दिया होता नाइन एंड सपोज, मतलब अगर मान लो नंबर है, अ, एटीन, अब क्वेश्चन ये है कि सर एटीन का बाइनरी कैसे निकालेंगे, इन चारों को जोड़ने पर भी एटीन नहीं आ रहा है, तो फिर इसके आगे सीरीज को और बढ़ा दो ना, one two four eight, sixteen, thirty two, sixty four, one twenty eight, two fifty six, चलते रहो। ओके, तो अब अगर आपको एटीन का बाइनरी फाइंड आउट करना है, so how you find out the binary of eighteen, eighteen का बाइनरी हम कैसे निकालेंगे, तो आप देखो सिक्सटीन प्लस टू एंड जीरो, तो वन, पहले तो नाइन का बाइनरी है simple one double zero one, zero one double zero one, और एटीन का बाइनरी क्या होगा, वन जीरो जीरो वन जीरो। अब इसके बीच में ऑपरेटर है और, तो और मतलब one zero one zero one one zero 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 one zero one zero one one, one one zero double one, see this one, one one zero double one, और समझ में आया ना, one zero one zero one one zero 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 one zero one zero one one, क्योंकि और में एक भी ट्रू होता है तो रिजल्ट ट्रू होता है। <clears throat> क्लियर है? ठीक, so double one zero double one, this is what your answer. अब ये आंसर क्या होगा, तो आप देखो यहाँ पे double one zero double one, sixteen plus eight, twenty four, twenty four plus two, twenty six plus one, twenty seven, तो इसका आंसर आपको क्या मिलेगा, ट्वेंटी सेवन। तो this is how and and or operator use as a bitwise operator. दोनों में डिफरेंस है बेटा, मैंने आपको पहले भी बोला था, ये एंड और ये एंड दोनों अलग-अलग है। ये जो ए एंड डी है ये लॉजिकल ऑपरेटर है, और ये जो एंड है ये bitwise operator है। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो इसका आंसर क्या आया, twenty seven. The answer of this program is twenty seven. Clear? Now see this, ये अभी हमने देखा। अच्छा, एक और यूनिवर्सल ट्रूथ देखो आप, दो सेम नंबर के बीच में एंड, अभी पढ़ा था सेम नंबर होता है, दो सेम नंबर के बीच में और, दो सेम नंबर के बीच में और भी वही नंबर होगा। और between two same number is the same number, है ना, दो सेम नंबर के बीच में और भी वही नंबर होगा। तो अगर आपने लिखा है फिफ्टीन और fifteen, so you will get the result fifteen. तो ये इनको सॉल्व कर, अगर आपको करना है तो सॉल्व करके भी देख सकते हो आप। देखो फिफ्टीन क्या होता है, zero one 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 one, zero one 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 one, तो आंसर भी आएगा ना zero one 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 one, क्योंकि सेम नंबर के बीच में और अगेन द सेम नंबर। ठीक है, तो ये AND और और operator समझ में आया आपको? What is the AND operator, bitwise AND, bitwise OR, ठीक। अब आप देखो इसके बाद नेक्स्ट इज, <clears throat> यदि सपोज मैंने लिखा a equal to, a equal to nine XOR five, अब इसको ध्यान से सुनना, nine XOR five, then what is the value of A. यदि मैंने लिखा नाइन XOR फाइव, अब ए की वैल्यू क्या होगी? ओके, अब इसको ध्यान से देखो आप, एक्स, पहले ये समझते हैं XOR में <clears throat> operator काम कैसे करता है। अभी हमने AND पढ़ा था, तो AND में ट्रू कब आता है? जब दोनों वैल्यू ट्रू है। और में ट्रू कब मिलता है? जब कोई भी एक वैल्यू ट्रू है। XOR समझना, XOR में वन जीरो वन होता है, जीरो वन वन होता है, वन वन जीरो होता है और जीरो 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 होता है। In the case of XOR two same bit always return zero. आपको ट्रू कब मिलेगा? जब एक ट्रू है एक फॉल्स है, so that you will people you, you will get true. Zero one one, one one zero, zero zero zero, ये होता है XOR का केस। This is XOR. तो ये जो मैं बता रहा हूं ये कौन सा operator है? XOR. In the case of XOR two bits always return zero. ठीक, चलिए तो इसको ध्यान में रख के इसको सॉल्व करते हैं हम। नाइन मतलब one double zero one, five मतलब zero one zero one. See this one, बीच में है XOR one one zero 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 one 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 zero one. तो इसका आंसर कितना आया? वन वन जीरो जीरो। अगर इसको वन टू फोर एट के हिसाब से चले हम तो दिस इज ट्वेल्व। तो output of this program is twelve. Clear, समझ में आया? ठीक है, so this is what XOR operator की, how XOR operator is work. ठीक, सिमिलरली अब आप देखो, अभी हमने देखा था दो सेम नंबर के बीच में AND वही नंबर होता है, है ना, दो सेम नंबर के बीच में और भी वही नंबर होगा, और दो सेम नंबर के बीच में XOR जीरो होगा, है ना। ये ध्यान रखना, सेम नंबर के बीच में XOR हमेशा जीरो होगा। कैसे जीरो होगा बेटा? देखो आप, one double zero one, one double zero one, XOR में दो सेम बिट हमेशा जीरो देती है ना, तो one one zero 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 zero, तो answer is zero. XOR between two same number is a zero. Clear है? अरे समझ में आया ना? तो ये सेम नंबर नहीं होगा, ध्यान रखना। ठीक, तो ये AND देखा हमने, और का कॉन्सेप्ट हमने देखा, XOR का कॉन्सेप्ट हमने देखा कि AND operator क्या होता है, OR operator क्या होता है, XOR operator क्या होता है। ठीक है, अब NOT को समझने के पहले, ओके, NOT को समझने के पहले हम थोड़ा सा बात करते हैं कि यदि मान लो यही operator AND OR XOR, ठीक, यदि यही operator आपको नेगेटिव नंबर के लिए दे दिए गए। अब इसको ध्यान से सुनना बेटा, ये थोड़ा सा कंफ्यूज करेगा, ठीक, कि यदि मान लो आपको क्वेश्चन दिया है a equal to minus five and four, चलो एक नेगेटिव एक positive, minus five and four, तो अब इसका आंसर क्या होगा, what is the answer, right. तो इसके आंसर को समझने के लिए सबसे पहले आपको माइनस फाइव का बाइनरी निकालना है। अब माइनस फाइव का बाइनरी कैसे फाइंड आउट करेंगे हम, how to find out the binary of minus numbers, right. तो ध्यान से सुनना, किसी भी नेगेटिव नंबर का बाइनरी उसी के पॉजिटिव नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट होता है, ठीक है। A binary of a negative number, a binary of negative number is two's complement of its positive number. किसी भी पॉजिटिव नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट उसका नेगेटिव नंबर होता है। Binary of a negative number is a two's complement of its positive number. Sir क्या कहना चाह रहे हैं आप, है ना, समझ में नहीं आ रहा है, टूस कॉम्प्लीमेंट ये क्या नया चीज लेके आए आप, ओके। तो ध्यान से समझना, ये तो आप क्वेश्चन बाद में सॉल्व करेंगे, पहले ये देखते हैं कि एक बाइनरी नंबर, किसी भी नेगेटिव नंबर का बाइनरी कैसे लिखेंगे, how to write a binary of a negative number, okay. मतलब सर अगर मुझे माइनस फाइव का बाइनरी लिखना है तो मैं माइनस फाइव का बाइनरी कैसे लिखूंगा, ओके। तो ध्यान से सुनना, माइनस फाइव का बाइनरी अगर आपको लिखना है तो you have to write the two's complement of its positive number, okay. तो फाइव का बाइनरी क्या होता है, सबसे पहले अगर माइनस फाइव का बाइनरी लिखना है तो पहले फाइव का बाइनरी लिखो। फाइव का बाइनरी क्या होता है, one one, sorry okay sorry sorry sorry, five का बाइनरी क्या होता है, जीरो वन जीरो वन, ये बाइनरी है फाइव का, ठीक। अब आपको क्या करना है, इसका माइनस फाइव लिखना है, मतलब हमें चाहिए माइनस फाइव, ओके। तो माइनस फाइव के लिए जो आपका पॉजिटिव नंबर है पहले इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकालो, पहले इसका ones complement, find out ones complement. तो इसका वंस कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, जीरो वन जीरो वन का वंस कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, तो वंस कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है वन को जीरो में कन्वर्ट कर दो और जीरो को वन में कन्वर्ट कर दो। तो इसको मैंने लिखा वन जीरो वन जीरो, ये आ गया इसका वंस कॉम्प्लीमेंट। अरे जीरो को वन में, वन को जीरो में कन्वर्ट कर दिया। वंस कॉम्प्लीमेंट में क्या करते हैं, जो नंबर है उसको रिवर्स कर दो, जीरो को वन में, वन को जीरो में, तो जीरो का वन, वन का जीरो, जीरो का वन, वन का जीरो। अब इसका अगर टूस कॉम्प्लीमेंट निकालना है, अगर इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालना है, ठीक है, अब ध्यान से सुनना, तो ये जो वंस कॉम्प्लीमेंट आया है इसमें प्लस वन को ऐड कर देते हैं, ये तो भूल जाना आप, इसको ध्यान देना, ठीक है, इसमें प्लस वन को ऐड करते हैं। और बाइनरी नंबर का एडिशन क्या होता है समझ में आया? ये मैं फाइव का मतलब माइनस फाइव का बाइनरी की बात कर रहा हूं कि माइनस फाइव का बाइनरी कैसे लिखेंगे। तो माइनस फाइव के बाइनरी के लिए पहले हमने फाइव का बाइनरी लिखा, उसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकाला, अब उसमें प्लस वन ऐड करेंगे तो बाइनरी नंबर का एडिशन होता है zero plus zero zero, one plus zero one, zero plus one one, और वन प्लस वन होता है जीरो वन जीरो, पर इसमें वन जो होती है वो कैरी बिट होती है। कैरी बिट मतलब जो नेक्स्ट में ऐड होती है, one plus one is one zero, but one is a carry bit. Clear है? तो आप देखो क्या हुआ, अरे इसको इसमें ऐड नहीं करना है, ये जो वंस कॉम्प्लीमेंट है उसमें ऐड करना है। तो पहले आपने फाइव का वंस कॉम्प्लीमेंट निकाला, अब देखो zero plus one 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 zero one. और ये ध्यान रखना, ये जो टूस कॉम्प्लीमेंट आता है इसको कभी वन टू फोर एट से चेक मत करना, क्योंकि वन टू फोर एट से देखोगे तो ये आपको दिखेगा eight plus two plus one eleven, जबकि इलेवन नहीं है। जब किसी नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं तो बच्चे वो नेगेटिव नंबर होता है, और नेगेटिव नंबर पे वो वन टू एट फोर वाला फॉर्मूला नहीं चलता, वन टू फोर एट वाला। वन टू फोर एट से आप किसी भी नंबर का बाइनरी निकालो, लेकिन केवल तब जब वो पॉजिटिव नंबर है। किसी नेगेटिव नंबर के बाइनरी के लिए वन टू फोर एट नहीं चलेगा। तो अब आप मुझे बताओ ये किसका टूस कॉम्प्लीमेंट है, किस नंबर का? ये जो मैंने टूस कॉम्प्लीमेंट निकाला ये किस नंबर का निकाला? अरे फाइव का आया ना, ये फाइव का टूस कॉम्प्लीमेंट है। तो जब किसी पॉजिटिव नंबर का हम टूस कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं तो वो हो जाता है नेगेटिव। तो एक्चुअली ये नेगेटिव है। तो आप देखो ऐसा क्या हुआ। अब क्वेश्चन आता है सर ये तो पॉजिटिव भी और नेगेटिव है, कैसे समझ में आएगा? ऐसे समझ में आएगा कि जब हम इसको डिटेल में लिखेंगे, एक नंबर की एक रेंज होती है, मान लो हम बोलते हैं सिक्सटीन बिट का नंबर है, समझना, या मान लो मैंने बोला ये एट बिट का नंबर है, एट बिट मतलब एक बाइट, सिक्सटीन बिट मतलब टू बाइट। तो यदि मान लो मैं इस नंबर को पूरा सिक्सटीन बिट में लिखता हूं, किसको? फाइव को, सुनना ध्यान से, मतलब इसको समझना कि ये क्वेश्चन एक बड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है कि सर आपने बोला ये माइनस फाइव है, आप बोल रहे हैं माइनस फाइव है, लेकिन ये number eight, eight four two one के हिसाब से, एट फोर टू वन के हिसाब से तो इलेवन भी हो सकता है ना। तो एक ही डिजिट टूस कॉम्प्लीमेंट में भी मिल रही है और वही डिजिट नॉर्मल भी मिलती है, पर बहुत बड़ा डिफरेंस है बेटा, सुनना। यदि मान लो ये, ये समझ में आया आपको, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया? देखो आप, यदि मान लो ये पॉजिटिव नंबर होता तो ये कुछ इस तरीके से होता, मतलब इन दोनों को समझो, वन जीरो डबल वन, वन जीरो डबल वन। अगर मैं इसको 16 बिट में लिखता हूं, 16 बिट में मतलब 16 बिट में, क्योंकि हम ये मानते हैं कि इंटीजर नंबर जो है वो दो बाइट की मेमोरी ले रहा है, है ना, और दो बाइट मतलब 16 बिट, चार बाइट मतलब 32 बिट। तो आप कितनी भी बिट ले लो, मैं 16 बिट कंसिडर कर रहा हूं, ठीक है। तो जब मैं इसको 16 बिट में पूरा कंप्लीट करूंगा तो ये कुछ इस तरीके से होगा, zero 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 zero, और इसकी लास्ट बिट भी क्या होगी, जीरो। तो जब किसी बाइनरी नंबर की लास्ट बिट, जिसको बोलते हैं most significant bit, most significant bit MSB, जब एक बाइनरी नंबर को पूरा 16 बिट में लिखा जाता है तो उसकी जो एमएसबी होती है, अगर वो जीरो है मतलब ये बाइनरी है पॉजिटिव नंबर का, और अगर ये पॉजिटिव नंबर का बाइनरी है तो फिर ये क्या है, एट फोर टू वन, मतलब आठ और दो दस और एक ग्यारह, ये इलेवन का बाइनरी है। अरे it is a binary of digit eleven. कब ये देखा आपने, केवल चार बिट से डिसाइड मत करो। यदि आप इस पूरे नंबर को पूरा 16 बिट में लिख रहे हो और अगर एमएसबी जीरो आ रही है, ये एमएसबी हमेशा साइन को इंडिकेट करती है, MSB always indicates the sign. अगर ये एमएसबी जीरो है दैट मीन्स आपका नंबर पॉजिटिव है। लेकिन इसका जब मैं 16 बिट देखूंगा ना बेटा, तो ये कुछ ऐसा मिलेगा, one zero one one and something, one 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 one, और इसकी लास्ट बिट क्या होगी, वन। इसकी लास्ट बिट होगी वन, या बीच में वन जीरो कुछ भी हो सकता है, पर लास्ट बिट होगी वन। तो जिस नंबर की लास्ट बिट वन होती है, ये ये मैंने आपको बोला ना, ये जो लास्ट बिट होती है ना, इसको साइन बिट भी बोलते हैं, it is also called sign bit. अगर ये जीरो है तो इसका मतलब है ये बाइनरी एक पॉजिटिव नंबर का बाइनरी है, और अगर ये वन है तो इसका मतलब ये बाइनरी किसी नेगेटिव नंबर का बाइनरी है। समझ में आया? तो जब भी आप किसी पॉजिटिव नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालोगे, और अगर आप उसको पूरा 16, अभी तो मैंने चार बिट में लिखा है, लेकिन जब आप इसको पूरा 16 बिट में देखोगे तो आपको लास्ट बिट वन मिलेगी, और अगर वो वन है मतलब ये नंबर नेगेटिव है। तो same bit one, last bit one से रिप्रेजेंट होती है और लास्ट बिट जीरो से भी रिप्रेजेंट होती है। जब लास्ट बिट वन से रिप्रेजेंट हो रही है मतलब this is a binary of negative number, और ये तब मिलेगा जब आप किसी पॉजिटिव का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालोगे। तो ये समझ में आया आपको कि आपको किसी भी नेगेटिव नंबर का बाइनरी कैसे फाइंड आउट करना है। यदि आपको किसी नेगेटिव नंबर का बाइनरी फाइंड आउट करना है तो firstly you have to write the positive of that number. मैंने माइनस फाइव के लिए पहले फाइव लिखा, उसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकाला। जब फाइव का वंस कॉम्प्लीमेंट निकाला तो हमें मिला one zero one zero. Two's complement निकालने के लिए हमने इसमें प्लस वन ऐड किया। बाइनरी नंबर का एडिशन मैंने आपको बताया, zero plus one one जी वन जीरो वन, क्योंकि अभी कोई कैरी बिट नहीं आई, तो वन जीरो डबल वन जो मुझे मिला वो बाइनरी है माइनस फाइव का।
मतलब जब भी अब आप इसको किसी bitwise operator के लिए यूज करोगे तो आप माइनस फाइव के लिए यूज करोगे one zero double one four bit में, और जब इसको पूरा सिक्सटीन बिट में लिखोगे so you will get last bit one. और जब पॉजिटिव नंबर को सिक्सटीन बिट में लिखते हैं तो लास्ट बिट क्या मिलती है, जीरो। तो लास्ट बिट जो होती है, सबसे लास्ट बिट, वो एमएसबी होती है, साइन बिट होती है। It is called sign bit. I hope you guys can understand. थोड़ा सा लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन फिर भी कोशिश करो समझने की, ठीक है। तो अब आप देखो, अब मुझे माइनस फाइव का बाइनरी मिल गया, अरे हटा दिया, चलो फिर से देख लेंगे। अब यहां पर अगर आपसे क्वेश्चन आता है, आपको समझ में आ गया ना कैसे किसी बाइनरी नंबर का, सॉरी नेगेटिव नंबर का हम बाइनरी निकालेंगे। तो अब अगर मान लो मैंने क्वेश्चन पूछा आपसे a equal to minus nine and six, what is the value of a, इसके बाद ए की वैल्यू क्या होगी। तो firstly you have to find out the negative of, sorry binary of minus nine. तो माइनस नाइन का बाइनरी हम कैसे निकालेंगे, पहले नाइन लिखते हैं, अब तो समझ में आ गया नाइन मतलब वन डबल जीरो वन, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं तो वंस कॉम्प्लीमेंट आएगा इसका जीरो डबल वन जीरो। फिर इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए इसमें प्लस वन ऐड करते हैं, किसमें, इसमें, इसको नहीं, zero plus one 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 zero, ठीक है, आ गया समझ में। तो ये जो नंबर आया जीरो ट्रिपल वन, ये है माइनस नाइन। सारी बिट देखेंगे तो वन मिलेगी लास्ट में, ठीक है, इसको कंफ्यूज मत होना क्योंकि जब टूस कॉम्प्लीमेंट आता है तो वन टू फोर एट से कंपेयर नहीं करते हैं। तो zero triple one six, six का बाइनरी क्या होगा, सिक्स का, six is the positive number, इसको तो वन टू फोर एट से देख सकते हैं, तो जीरो डबल वन जीरो, ये माइनस नाइन है, ये सिक्स है, ठीक है। अब इसके बीच में कौन सा operator, AND. अब जब मैं इसके बीच में AND यूज करूंगा तो वन जीरो क्या हो जाएगा, one zero is zero, one one is one, one one is one, zero zero is zero. ऐसे जब आप सारे सॉल्व करोगे ना तो लास्ट बिट, मान लो ये जीरो है, ये वन है, अरे इसकी सिक्सटीन बिट जीरो है, इसकी सिक्सटीन बिट वन है, तो जीरो वन क्या हो जाएगा, जीरो। तो अब आप देखो आपका जो आंसर आया है, जो आंसर आया है उसकी लास्ट बिट क्या है, जीरो। इसका मतलब है जो रिजल्ट है वो पॉजिटिव नंबर है। अब ये कौन सा नंबर है, zero double one zero, it is six. तो आंसर कितना आएगा इसका, सिक्स। समझ में आई बात आपको? तो दोनों नंबर जब एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है तो कैसे आपको bitwise operator सॉल्व करना है, समझ में आया, क्लियर है, ठीक है। तो how to find out bitwise of a negative number, एक नेगेटिव नंबर के बिटवाइज के लिए आपको क्या करना है समझ में आया कि पहले उस नंबर का पॉजिटिव लिखो, उसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालो, so that you will find the negative number of that positive, तो वो होगा उसका टू बिट binary number. Clear है? तो माइनस नाइन का बाइनरी निकालने के लिए पहले हमने नाइन लिखा, नाइन का वंस कॉम्प्लीमेंट निकाला, फिर प्लस वन ऐड करके इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकाला, so that I will get this number. अब यहां पर एक क्वेश्चन और आता है, सर आपने दोनों क्वेश्चन सॉल्व करे उसमें कैरी बिट तो आई नहीं है ना। चलो देखते हैं, सपोज करो अगर मतलब कैरी बिट का मतलब क्या होता है समझना। जैसे सपोज अगर एक बाइनरी नंबर है वन जीरो वन वन, ठीक है, अब अगर मान लो मैंने इसमें ये मान लो वंस कॉम्प्लीमेंट आया किसी नंबर का, अब जब मैं इसमें प्लस वन ऐड करूंगा टूस कॉम्प्लीमेंट के लिए, तो अब आप देखो वन प्लस वन क्या आएगा, zero. One plus one actually होता है वन जीरो, पर वन जीरो में जीरो आया, कैरी आया वन, ये कैरी वन आगे ऐड होगा प्री अगली डिजिट में, तो वन प्लस वन जीरो, फिर आया carry one, one plus zero one and then one. ये इस तरीके से कैरी बिट ऐड होती है कि जब आप दो बाइनरी नंबर को ऐड करते हैं तो one plus one zero, carry आया one, one plus one zero, carry आया वन, वन प्लस जीरो वन, अब कोई कैरी नहीं आया, सो दिस इज वन। तो आप समझना कि क्या, कैसे आपको टूस कॉम्प्लीमेंट निकालना है, क्योंकि थोड़ा सा लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड है पर इतना भी नहीं है, समझ सकते हैं हम। इस वीडियो को एक नहीं, दो नहीं, तीन बार देखिए आप, आपको समझ में आएगा कैसे मैं एक नंबर का बाइनरी फाइंड आउट कर रहा हूं, अगर वो पॉजिटिव है या अगर वो नेगेटिव है। क्लियर है? ठीक है, तो समझ में आ रहा है कैसे हम एक नेगेटिव नंबर का बाइनरी निकालेंगे। ठीक, अब इस केस में आप देखो एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, मतलब ऐसा लगता है ये भी बता दो, कोई भी चीज छूटे ना आपसे इंटरव्यू में। यदि मान लो दोनों नंबर नेगेटिव है, if both the numbers are negative, तो रिजल्ट भी नेगेटिव आएगा। अगर मैंने दिया minus five and minus three, तो ये ध्यान से सुनना, आपका रिजल्ट भी नेगेटिव आएगा। ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड केस होता है, मतलब minus five and minus three, what is the value of A, इसके बाद ए की वैल्यू क्या होगी। तो इसको मैं सॉल्व करने के लिए असाइनमेंट दे रहा हूं, तो बिल्कुल क्या करना है पता है ना, असाइनमेंट में वीडियो को पॉज करो, ट्राई करो इसको सॉल्व करने का, जस्ट ट्राई इट। मैं तो कंटिन्यू कर रहा हूं, पर आप वीडियो को पॉज करिए, देखिए एक बार कि कैसे इसको सॉल्व करना है, ठीक है, और फिर अगर आंसर मैच करना है तो आप आगे बढ़िए। ठीक, तो अब देखो आप क्या करना है, अगर माइनस फाइव लिखना है तो पहले फाइव का बाइनरी, फाइव मतलब जीरो वन जीरो वन, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट आया वन जीरो वन जीरो, इसके टूस कॉम्प्लीमेंट के लिए प्लस वन ऐड किया इसमें, तो zero plus one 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 zero one, ये सारे वन, मतलब इसके पहले के डिजिट नहीं लिख रहा हूं मैं, ठीक है। यदि ये नेगेटिव नंबर है मतलब इसकी सारी डिजिट वन होगी, तो एक्चुअली ये है ऑल वंस, ठीक है, and one zero double one. अब ऐसे ही माइनस थ्री का बाइनरी निकालते हैं, तो माइनस थ्री का बाइनरी कैसा होगा, ये फाइव है, थ्री, पहले थ्री का बाइनरी लिखा तो थ्री का बाइनरी क्या होगा, हम चार डिजिट में देखें तो zero zero one one, this is three, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकाला तो वन वन जीरो जीरो, फिर इसमें प्लस वन ऐड किया, किसमें, इसमें, क्या निकालने के लिए, टूज, तो zero plus one one zero one one double one zero one, सारे वन डबल वन ज़ीरो वन, ये है माइनस फाइव, ये है माइनस थ्री। अरे जब टूस कॉम्प्लीमेंट आ जाए तो इसकी सारी डिजिट आप वन कंसिडर करें, इसीलिए तो कहानी में ट्विस्ट आएगा। ये सारे वन, ये भी सारे वन, तो आप देखो one one one, one zero one zero zero, zero one zero, one one one, और ये सारे वन है बेटा, ध्यान से सुनना, ये सारे वन है। तो जब सारे वन है मतलब लास्ट बिट भी वन है, और लास्ट बिट वन है मतलब जो रिजल्ट आया है वो नेगेटिव नंबर आया है। और नेगेटिव नंबर के को अगर अभी आप इसको देखोगे तो आपको लगेगा ये नाइन है। अरे वन टू फोर एट के हिसाब से देखो तो कंफ्यूज कंफ्यूज हो जाओगे ना, नाइन है। कुछ बच्चे ज़्यादा दिमाग लगाते हैं, सर ये नाइन और ये वन मतलब माइनस नाइन, तो ना ये नाइन है ना ये माइनस नाइन है। अब ये देखने के लिए कि आपका जो रिजल्ट आया है वो कौन सा नंबर आया है। अरे ये रिजल्ट तो आ चुका है बेटा, समझ, ये बहुत कंफ्यूज करेगा, ये रिजल्ट आ चुका है, पर ये रिजल्ट कौन सा नंबर है, मतलब इसको कैसे फाइंड आउट करें, क्योंकि रिजल्ट तो बाइनरी में आया है। तो इस रिजल्ट को देखने के लिए हमें इस रिजल्ट का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालना पड़ेगा, क्योंकि वन टू फोर एट वाला कॉन्सेप्ट हम पॉजिटिव नंबर पे अप्लाई करते हैं, नेगेटिव पे नहीं। तो इस रिजल्ट को देखने के लिए आप ये देखो कि वन डबल जीरो वन जो आपका रिजल्ट है, क्योंकि इसकी लास्ट बिट वन है, इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालो। तो देखो एक पॉजिटिव नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट नेगेटिव नंबर होता है, तो बेटा नेगेटिव का टूस कॉम्प्लीमेंट पॉजिटिव नंबर होगा। जब एक पॉजिटिव नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट नेगेटिव नंबर होता है तो नेगेटिव का टूस कॉम्प्लीमेंट पॉजिटिव होगा ना, और आपका जो रिजल्ट आया है वो नेगेटिव है, क्योंकि इसकी लास्ट बिट वन है। क्योंकि पॉजिटिव नंबर में सारी डिजिट लास्ट तक जीरो होती हैं, नेगेटिव में जो आपका वैल्यू आ रही है उसके बाद डिजिट्स वन होती हैं, तो सारी वन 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 तो वन हो जाएगी ना अगर मैं इसके बीच में एंड लिखूंगा तो। अरे ये AND operator क्या करेगा, one one one, one zero zero, zero one zero, one one one, तो ये one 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 सब वन हो गए, तो रिजल्ट भी तो नेगेटिव आया ना फिर। अब रिजल्ट को देखने के लिए हम इसका पॉजिटिव, इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं। देखो क्या होगा, one double zero one, zero double one zero, फिर इसमें प्लस वन ऐड किया तो जीरो ट्रिपल वन। अब ये इस नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट है जो सेवन है, तो अगर ये सेवन है तो आपका रिजल्ट क्या है, माइनस सेवन। जब भी रिजल्ट नेगेटिव आए अपने रिजल्ट की डिजिट्स का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालो। तो जब इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालूंगा मैं वन डबल जीरो वन का, तो ये सारे वन होंगे, सारे वन होंगे तो सारे जीरो हो जाएंगे ना वंस कॉम्प्लीमेंट में। फिर प्लस वन ऐड करूंगा तो zero triple one all zeros के साथ मुझे मिलेगा। कैसे मिलेगा समझ में आया ना, सारे वन वंस कॉम्प्लीमेंट में हो गए zero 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 triple one, फिर प्लस वन ऐड किया तो zero plus one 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 one, और ये सब जीरो तो जीरो ही रहेंगे। तो जब सारे बिट जीरो के साथ आंसर आ रहा है मतलब वो पॉजिटिव है। तो ये सेवन आया, पर आपका रिजल्ट ये नहीं है, रिजल्ट तो ये है। तो इसको देखने के लिए कि ये कौन सा नंबर है, जब भी कोई रिजल्ट नेगेटिव में आए बिटवाइज में तो उसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालो, तब आपको समझ में आएगा कि आपका रिजल्ट एक्चुअली क्या है।
समझ में आ रहा है? थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, बट इंटरव्यू में सिंपल क्वेश्चन भी नहीं पूछते हैं। Interview always ask the complexity. और जब इनको यूज करेंगे हम Python programming में तो आपको समझ में आना चाहिए AND operator कैसे काम कर रहा है। तो ये मैंने AND के लिए आपको बताया, सेम कॉन्सेप्ट और पर अप्लीकेबल है कि जब दोनों नंबर नेगेटिव है तो आपको क्या करना है। क्लियर है? तो ये भी हमने देखा bitwise AND, bitwise OR, bitwise XOR कि bitwise operator किस तरीके से परफॉर्म करते हैं एग्जीक्यूशन को। तो bitwise AND हमने देखा, बिटवाइज और हमने देखा, bitwise XOR हमने देखा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, bitwise NOT, कि यदि मान लो आपसे क्वेश्चन पूछा जाए a equal to not five, इसका आंसर क्या होगा, what is the value of this thing, print a, इसका आंसर क्या होगा, राइट। तो सुनना ध्यान से, NOT क्या करता है, NOT आपको वंस complement देता है। मतलब NOT का काम है जो भी नंबर है उसका वंस complement में कन्वर्ट कर देना, मतलब जीरो को वन में, वन को जीरो में कन्वर्ट कर देना। तो देखो आप, आपके पास नंबर क्या है फाइव, इसका एग्जीक्यूशन करते हैं हम। आपके पास नंबर क्या है फाइव, फाइव मतलब <clears throat> समझ, सुनना ध्यान से, फाइव मतलब zero one zero one, five मतलब जीरो वन जीरो वन। जब आपने NOT लगा दिया तो NOT क्या करेगा, इसको वंस complement में कन्वर्ट कर देगा। और ये, ये भी समझना, ये जीरो वन जीरो वन सारी जीरो बिट के साथ है, मतलब इसको अगर मैं सिक्सटीन बिट में लिख रहा हूं तो सारे जीरो के साथ ये जीरो वन जीरो वन है, all zeros and zero one zero one. If we consider this five is in sixteen bit, thirty two bit में करोगे तो भी यही होगा। तो ऑल जीरोस मतलब एक्चुअली जब फाइव को बाइनरी में लिखा जाता है सोलह बिट में, क्या हम कंसिडर करते हैं चलो ये टू बाइट की मेमोरी है तो सोलह बिट में कैसे लिखेंगे, अरे ट्वेल्व जीरो और zero one zero one, this is what five. ये मैंने फाइव लिखा। अब NOT क्या करेगा, इसका वंस complement निकाल देगा, है ना, ये बीच में डैश मतलब जीरो है, ठीक। तो one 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 one, one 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 one, one zero one zero, ठीक है। ये NOT ने आपको आपका आंसर दे दिया, ये आंसर है, ये आपका आंसर है। पर ये आंसर बेटा लास्ट बिट वन है ना, अरे समझ यार, लास्ट बिट अगर वन है तो जो NOT ने किया वो नेगेटिव कर दिया ना इसको, मतलब इसने आपके नंबर को, आपका नंबर पॉजिटिव था, NOT ने जब वंस complement निकाला तो आपका नंबर नेगेटिव हो गया। अब जब नंबर नेगेटिव आया तो ये तो रिजल्ट है, पर इस रिजल्ट को देखने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, इसका टूस complement निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि नेगेटिव नंबर का रिजल्ट कैसे देखोगे, अगर नेगेटिव नंबर है बाइनरी में, क्योंकि लास्ट बिट वन है, तो वन जीरो वन जीरो को क्या पढ़ेंगे हम, कौन सा नंबर है ये, तो ये देखने के लिए हम इसका टूस complement निकालते हैं। देखो आप, तो ये क्या आएगा, सारे जीरो, जीरो वन जीरो वन, फिर इसमें प्लस वन ऐड कर देते हैं, ये वंस complement निकाला, ये टूस complement, प्लस वन तो वन वन जीरो, कैरी आया one, one zero one one zero और सारे जीरो। देखो आप, अब ये जो नंबर है ये पॉजिटिव नंबर है क्योंकि इसकी इमेज भी जीरो है, ठीक है। तो इसको देख के मैं बता सकता हूं ये सिक्स है, और अगर ये सिक्स है तो आपका आंसर क्या है, माइनस सिक्स, तो इसका आंसर आएगा माइनस सिक्स। नॉट फाइव का आंसर कितना आएगा, माइनस सिक्स। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आंसर क्या, इंपॉर्टेंट ये है प्रोसेस समझ में आई आपको क्या करना है जब आपको नॉट फाइव का बाइनरी फाइंड आउट करना है। तो नॉट फाइव का बाइनरी निकालने के लिए first you need to write binary of five, ठीक है। उस नॉट ने क्या किया, उसको वंस कॉम्प्लीमेंट में कन्वर्ट कर दिया। नॉट क्या करता है, जो भी नंबर है उसका वंस कॉम्प्लीमेंट दे देता है। तो फाइव ने उसको नॉट फाइव में वंस कॉम्प्लीमेंट में दे दिया। तो जब वंस कॉम्प्लीमेंट आया इसका तो ये नंबर आया और ये आंसर है। पर ये देखने के लिए कि ये कौन सा है, हमने इस आंसर का टूस कॉम्प्लीमेंट निकाल लिया, क्योंकि नेगेटिव का टूस कॉम्प्लीमेंट पॉजिटिव होगा। तो मुझे पता चला ये सिक्स है, तो आंसर मेरा माइनस सिक्स है। अब इसको तो देखो दो मिनट में मैं ऐसे भी खत्म कर सकता था कि जब भी किसी डिजिट के आगे नॉट लिखा हो उस डिजिट में एक का इंक्रीमेंट करके माइनस का साइन लगा देना, ये हमेशा ट्रू होगा। Not five minus six, not nine minus ten, not thirteen minus fourteen. लेकिन ये हो कैसे रहा है, that is more important. Interview question ये नहीं है कि आंसर कैसे आया, इंटरव्यू क्वेश्चन ये है ये प्रोसेस कैसे आया, मतलब आंसर क्या आया। इंटरव्यू में ये पूछेगा tell me the process. Similar way में अगर आपको पूछा जाए नॉट माइनस नाइन, तो कुछ नहीं करना है, एक कम कर दो, टेन लिख दो, सॉरी मतलब अभी क्या किया था इंक्रीमेंट, अब आप लिख दो एट, इसका आंसर आएगा एट। यदि मैंने बोला माइनस नॉट माइनस सिक्स, तो आंसर क्या आएगा फाइव। मतलब क्या किया समझ में आया, जब नॉट फाइव लिखा था तो आंसर आया था माइनस सिक्स, ठीक, मतलब और नेगेटिव नंबर के आगे अगर नॉट है तो एक डिजिट कम करो और पॉजिटिव कर दो। चेक कर लो आप कैसे हो रहा है ये चीज भी। देखो आप नॉट नॉट माइनस सिक्स का आंसर फाइव कैसे आया, माइनस सिक्स से, मतलब पहले माइनस सिक्स का बाइनरी लिखना है, तो माइनस सिक्स का बाइनरी लिखने के लिए पहले सिक्स का बाइनरी लिखा, पूरी सिक्सटीन डिजिट में अगर लिखें तो ये होगा जीरो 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 बारह जीरो, ठीक है, और सिक्स मतलब जीरो डबल वन जीरो, ठीक। अब इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकाला तो ये आ गया वन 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 वन, ठीक है, वन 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 वन, यहां तक वन, ठीक, और ये वन जीरो जीरो वन, ये आया वंस कॉम्प्लीमेंट। फिर इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए इसमें प्लस वन ऐड किया, ये देखने के लिए कि सिक्स का टूस कॉम्प्लीमेंट क्या होगा। पहले तो माइनस सिक्स लिखना है, फिर नॉट के बारे में सोचेंगे, ठीक है। तो माइनस सिक्स का बाइनरी निकालने के लिए सारी प्रोसेस कर रहे हैं अपन, तो ये आ जाएगा सारे one, one plus one zero, carry आया one, one zero one, all ones one zero one zero, ये है मेरा question, all ones one zero one zero, ये माइनस सिक्स है। अरे समझ में आया? मतलब अगर आपको नॉट निकालना है माइनस सिक्स का तो पहले माइनस सिक्स का तो बाइनरी लिखो। अब इसका NOT क्या करेगा, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट दे देगा ना आपको। बच्चे ये प्रोसेस तो हमने माइनस सिक्स लिखने के लिए करी है, क्वेश्चन तो यहां से शुरू हो रहा है कि अब माइनस सिक्स के आगे NOT लगाए, मतलब इसके आगे NOT लगाए, तो ये NOT क्या करेगा, ये NOT इसको वंस कॉम्प्लीमेंट में कन्वर्ट कर देगा। तो सो सिंपल, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकालोगे तो ये हो जाएगा जीरो जीरो जीरो। देखो सारे नंबर पॉजिटिव हो गए क्योंकि लास्ट बिट जीरो आ गई, and this is zero one zero one. तो ये जो नंबर आया इसकी लास्ट बिट जीरो है, मतलब इसको वन टू फोर एट से देख सकते हैं हम। तो कौन सा नंबर आया, सारे जीरो एट फोर टू वन के हिसाब से ये क्या आया, फाइव। तो इसका आंसर कितना होगा, फाइव। यही तो समझाया था अभी मैंने आपको। तो जब भी किसी नेगेटिव नंबर के आगे NOT लिखा हो तो पहले माइनस सिक्स को समझने के लिए पहले माइनस सिक्स का बाइनरी निकालो। तो माइनस सिक्स का बाइनरी निकालने के लिए क्या किया, समझ में आया, ये आ गया आपका नंबर। अब ये जो माइनस सिक्स आया है, ठीक है, इस माइनस सिक्स का वंस कॉम्प्लीमेंट तो वो आएगा फाइव, सिंपल। तो ये है NOT operator कि how the not, not operator is work, कैसे NOT operator काम कर रहा है, क्लियर है, ठीक है। तो NOT AND और XOR सारे ऑपरेटर समझ में आ रहे हैं। अब इसके बाद अपना जो नेक्स्ट ऑपरेटर है वो है left shift और right shift. चलो उसको भी देख लेते हैं फटाफट। अब यदि आपसे क्वेश्चन दिया जाए a equal to five left shift by three, five left shift by three, ध्यान से सुनना। यदि मान लो आपसे क्वेश्चन दिया गया है a equal to five left shift by three, कि अगर फाइव को थ्री बिट से left साइड में शिफ्ट करना है then what will be the answer. अगर मैं फाइव को थ्री बिट से left साइड में शिफ्ट करता हूं तो आंसर क्या होगा। तो यहां पर आप समझना ये वो डिजिट है जितने से आपको शिफ्ट करना है। शिफ्ट किसको करना है, फाइव को। तो पहला टास्क ये है, first you have to write this five into binary. सबसे पहले आपको फाइव का बाइनरी लिखना है। तो फाइव का बाइनरी क्या होगा, फाइव का बाइनरी होगा कितने बिट में, हम मान के चलते हैं सोलह थर्टी टू बिट, मतलब किसी कि, जितनी बिट में आप चाहते हैं समझने में आ रहा है आपको उतनी बिट में आप इसको लिख दीजिए। मैं सिक्सटीन बिट में अगर इसको लिखता हूं तो ये क्या होगा, zero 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 zero, again zero, twelve zero और फाइव मतलब जीरो वन जीरो वन, ये फाइव है। अब इसको कितने बिट से शिफ्ट करना है आपको, तीन। तो शिफ्टिंग का मतलब होता है इंटरनल मेमोरी में ये binary बिट शिफ्ट होंगी, मतलब वन इसकी जगह पे आएगा, जीरो वन की जगह, वन जीरो की जगह, ये सब शिफ्ट होंगे। ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, ऐसी शिफ्टिंग होगी, राइट। तो जब बेटा ये शिफ्टिंग होगी तो जरा ध्यान देना, ये होती है binary bits की शिफ्टिंग। जब ये शिफ्टिंग होगी तो पहली शिफ्टिंग में ये जीरो बाहर निकल जाएगा। अरे जब आप फाइव को तीन बिट से शिफ्ट करोगे, फर्स्ट शिफ्टिंग ये शिफ्ट हुआ, ये जीरो बाहर, ये एक से शिफ्टिंग हो गई। सेकेंड शिफ्टिंग में ये जीरो बाहर, ये दो से शिफ्टिंग हो गई। थर्ड शिफ्टिंग में ये जीरो बाहर, ये तीन से शिफ्टिंग हो गई। जब आपने तीन से शिफ्टिंग की तो राइट साइड में तीन स्पेसेस खाली हो गई ना, समझना इट्स वेरी सिंपल। तीन से शिफ्टिंग की, राइट साइड में तीन की स्पेस खाली हो गई, तो ये तीन की स्पेसेस को आप फिल कर दीजिए किससे, जीरो से। इसलिए नहीं कि जीरो बाहर निकला है, इसलिए क्योंकि फिलिंग left shift operator हमेशा जीरो से ही करता है, इसीलिए इसको जीरो फिल operator भी कहते हैं। It is also called zero fill operator. तो left shift के केस में क्या किया, जितने bits आपने left साइड से शिफ्ट किए हैं, पहले तो फाइव का बाइनरी लिख दिया, जितनी bits left साइड से शिफ्ट किए हैं उतने नंबर ऑफ जीरो हमने आगे ऐड कर दिए, ये आ गया मेरा आंसर। अब ये आंसर क्या है ये देखने के लिए इसका डेसिमल फॉर्मेट देखते हैं, तो क्या होगा इसका डेसिमल, one two four eight, sixteen thirty two, अरे दो के नीचे वन आ रहा है ना, थर्टी टू और एट, तो इसका आंसर कितना होगा अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ, so I get the answer forty, इसका आंसर आएगा फोर्टी। तो what you have to do, समझ में आया, जब आपको किसी भी नंबर की left शिफ्टिंग करना है तो सबसे पहले उस नंबर का बाइनरी लिख दो जिसकी शिफ्टिंग करना है, और जितने बिट से शिफ्ट करना है उतने यहां से left साइड से उतने डिजिट बाहर करो और उतने number of zero right side में आप ऐड कर दो। क्लियर है? Got it? तो this is what left shift operator. Okay, अब इसका एक शॉर्टकट भी देखो आप, ये तो मैंने एक्चुअल प्रोसेस बताई आपको कि आपको करना क्या है, लेकिन इसका एक सिंपल सा शॉर्टकट है, वो कभी गलत नहीं होगा, ध्यान से सुनना। लेकिन इंटरव्यू में अगर आपको पूछा जाए तो प्रोसेस पता होनी चाहिए ना। इसका सिंपल सा शॉर्टकट क्या है, two to the power this number, two to the power this number multiplied by this number is the answer. मतलब two to the power three multiplied by five, क्या आंसर होगा, two to the power three eight, eight into five forty. यही आंसर आया था जब आपने ए को प्रिंट किया था। तो दो चॉइस है, या तो आप इसकी एक्चुअल प्रोसेस समझें। एक्चुअल प्रोसेस क्या है कि फाइव का पहले बाइनरी लिखो, बाइनरी लिख के उतने number of left shift bits को हटाओ और राइट नंबर ऐड करो, तो आपको एक्चुअल आंसर मिलेगा, वो एक्चुअल प्रोसेस है। ये जो है ये तो शॉर्टकट है, टू की power this number multiplied by this number is the answer. मतलब अब अगर आपसे मैं पूछूं A equal to suppose, uh, three left shift by two, तो two to the power two four, four into three twelve is the answer. Solve करके देखो आप इसको, इसका आंसर यही आएगा। ये शॉर्टकट है, ठीक है, कभी भी सॉल्व करना तो आप इससे भी कर सकते हैं। Okay, so this is how Python uses left shift operator. ये अभी हमने देखा left shift operator. Right shift operator just इसका अपोजिट देखो आप, यदि आपसे बोला जाए थर्टीन right shift by थ्री, ठीक है, then what is the value of A. ये भी सिंपल है, थर्टीन का बाइनरी क्या होगा, अरे यहां भी वही करना है आपको, सबसे पहले आपको थर्टीन का बाइनरी लिखना है। First you need to write binary of thirteen. एक बार पहले ये सारे operator आप समझ लो, फिर हम इसका कॉम्बिनेशन भी देखेंगे कि जब ये operator एक साथ आएंगे तो कैसे सॉल्व होंगे। डोंट वरी, राइट। पहले आप ये देखो थर्टीन, थर्टीन का बाइनरी क्या होता है, थर्टीन का बाइनरी वन वन जीरो वन, और अगर इसको पूरी सोलह बिट में लिखूं मैं, है ना, मैं सोलह बिट इसलिए ताकि आपको समझ में आ जाए, थर्टी टू बिट में और कंफ्यूजन हो जाएगा।
तो ये वन वन जीरो वन ये लिखा हमने थर्टीन लेकिन अब शिफ्टिंग किस साइड करना है बेटा? राइट साइड कितने से? थ्री से। लेकिन अब राइट से शिफ्टिंग करना है, इस साइड तो जब राइट साइड शिफ्टिंग करना है, ये कौन सा operator अपन बात कर रहे हैं? Right shift this is the right shift operator पिछला जो था वो था left shift operator ये हम देख रहे हैं right shift operator ठीक है? तो अब अगर आपको थर्टीन दिया है और आपको राइट साइड शिफ्टिंग करना है तो पहली बार में, पहली शिफ्टिंग में ये वन बाहर निकला, ये एक से शिफ्टिंग हो गई। दूसरी शिफ्टिंग में ये जीरो बाहर निकला, ये दो से शिफ्टिंग हो गई। तीसरी शिफ्टिंग में फिर वन बाहर निकला तो ये तीसरी शिफ्टिंग हो गई। अब यहां जब आपने तीन से शिफ्ट किया तो यहां भी तो पीछे तीन की स्पेसेस खाली हुई है ना। अरे शिफ्ट होगा, एक बाहर, दो बाहर, तीन बाहर, तो इधर तीन की स्पेसेस जो खाली हुई है उनकी फिलिंग जीरो से भी हो सकती है और वन से भी हो सकती है। ध्यान से सुनना। लेकिन ये इस बात पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करता है कि बाहर कौन निकला है, क्योंकि हमारे केस में तो दोनों बाहर गए, वन भी और जीरो भी। अरे समझना, जब right shift operator शिफ्टिंग करता है तो शिफ्टिंग के बाद फिलिंग जीरो से करेगा या वन से करेगा, ये डिसाइड करती है ये एमएसबी, जो लास्ट बिट होती है एमएसबी। अगर ये जीरो है तो फिलिंग जीरो से होगी, और अगर ये वन है तो फिलिंग वन से होगी। तो अभी आपने क्या किया, जीरो था तो मैंने तीन जीरो लगा दिए, तो सारे जीरो लास्ट में वन, ये किसका बाइनरी है, वन का, तो इसका आंसर कितना आएगा, वन। समझ में आया, क्लियर है? तो right shift में क्या करना है आपको, क्लियर है, राइट साइड से शिफ्टिंग करना है, लेकिन left साइड फिल करने के पहले ये देखना है एमएसबी क्या है। अगर एमएसबी आपकी जीरो है तो तीन जीरो लगा दिए, अगर एमएसबी वन होती तो तीन वन लगाते। इसीलिए दोनों में एक डिफरेंस और भी है, हम left shift operator को बोलते हैं it is a zero fill operator, ठीक है, बट right shift को हम जीरो फील नहीं कहते हैं, क्योंकि ये फिलिंग जीरो और वन दोनों से करता है, जबकि left shift हमेशा फिलिंग किससे करता है, जीरो से। समझना बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, छोटी छोटी चीजें हैं but you have to remember this thing, ठीक। अब क्वेश्चन आता है इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, बिल्कुल है, इसका भी शॉर्टकट है, बट थोड़ा सा लंबा है। आप देखो, ये जिस नंबर की शिफ्टिंग करना है, ये thirteen, thirty two, sixty four, eighty five, ninety five, कोई भी नंबर हो सकता है। मान लो मैं मान लेता हूं ये एन है, एन मतलब एनी नंबर। अब जितनी बार इसकी शिफ्टिंग करना है, आप एन को देखो, ये एन क्या है, मान लो एन अपना थर्टीन है, मतलब एन मतलब एनी नंबर। अब यहां पर एक फॉर्मूला क्या है, शिफ्टिंग करने के बाद आपको हर बार नया एन मिलेगा। अरे बहुत सिंपल है, समझा रहा हूं इसलिए थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है। जितनी बार आप शिफ्टिंग करोगे ना, every time you will find new n. तो आप देखो फर्स्ट टाइम एन की वैल्यू कितनी है, थर्टीन, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसको डिवाइड करना है टू से, लेकिन ये देख के कि अगर शिफ्टिंग में एन इवन मिलता है तो फॉर्मूला है एन डिवाइड बाय टू, और अगर ऑड मिलता है तो फॉर्मूला है n minus one divide by two.
अरे सिंपल है, देख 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 बच्चे देख, एन अभी क्या है आपका थर्टीन, इवन है ऑड है, odd, n minus one, thirteen minus one divide by two, twelve divide by two, six, ये एक से शिफ्टिंग हो गई, ये एक से शिफ्टिंग हो गई। सिक्स इवन है कि ऑड है, even, directly divide by two, three, ये दो से शिफ्टिंग हो गई। थ्री इवन है कि ऑड है, odd, three minus one two, two divide by two one, ये तीन से शिफ्टिंग हो गई। तो तीन से शिफ्टिंग करने के बाद क्या आंसर मिला, वन, ये आपका आंसर है वन, यही आया था अभी वन। आप अप्लाई करके देख लो बाकी नंबर्स पे इसको। क्लियर है, समझ में आया कि आपको ये देखना है थर्टीन अगर आपका इवन है, मतलब जो भी एन है, हर बार नया एन, ये एन, ये एन, ये एन, हर बार नया एन मिलेगा। तो हर डिवीजन में आपको देखना है एन इवन है तो एन डिवाइड बाय टू, अगर एन ऑड है तो n minus one divide by two. Thirteen even number है, ठीक है, सॉरी थर्टीन ऑड नंबर है तो thirteen minus one twelve, twelve divide by two six, नया एन आ गया। तीन बार शिफ्टिंग करना है इसलिए तीन बार डिवीजन करेंगे, दो बार होता तो दो बार ही करते। सिक्स इवन है, डायरेक्टली डिवाइड बाय टू तो थ्री आया, थ्री ऑड है तो three minus one divide by two one, तो वन आ गया, ये आंसर आया। और वैसे भी अगर आप इसको सॉल्व करोगे तब भी आंसर वन आया था, देखो आप, तो ये शॉर्टकट भी आप यूज कर सकते हैं। अरे आप दिमाग में सॉल्व कर लोगे यार, देखो चलो ये हटा देता हूँ, देखो आप अभी आप दिमाग में सॉल्व कर लोगे, इतने तो समझदार बच्चे हो यार। देखो यदि मैं बोलता हूँ twenty four right shift by two, twenty four, अच्छा ये ध्यान रखना ये डिवाइड हमेशा टू से ही करना है, चाहे वह राइट में कुछ भी दिया हो। Twenty four right shift by two, क्या करे, क्या आंसर होगा इसका, देखो आप ट्वेंटी फोर इवन नंबर है, twenty four divide by two twelve, twelve divide by two six, इसका आंसर आएगा सिक्स, सिंपल। समझ में आया? तो I hope you guys can understand this lecture bitwise, जो कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट operator था और इसीलिए सबसे ज्यादा टाइम भी हमने बिटवाइज को ही दिया है। उसका रीजन है आप समझना, इतना टाइम क्यों दिया मैंने bitwise operator को, क्योंकि इंटरव्यू में सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला, अगर आप बिगिनर हैं, if you are a beginner, तब तो आपको बिल्कुल फोकस्ड होकर इस operator को पढ़ना है। और मैंने, मैं बार बार आपसे बोल रहा हूँ, आई डोंट नो आपका बैकग्राउंड क्या है, मेरे लिए आप बिगिनर हैं और हर लेक्चर में बिगिनर ही रहेंगे, इसलिए हम कोई कंपैरिजन नहीं कर रहे हैं। But the people who come from the C background, उनको ये operator पता होंगे अगर उन्होंने वहां पढ़े होंगे, और अगर आपने वहां भी नहीं पढ़े तो यहाँ तो जरूर पढ़ लेना, क्योंकि इंटरव्यू में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है bitwise operator के बारे में। तो bitwise AND OR XOR, bitwise not, bitwise left shift, bitwise right shift. I hope you guys can understand this. चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में operator Part-3 के साथ। अब नेक्स्ट क्लास में हम रिमेनिंग operator कवर करेंगे, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, bye bye.